तो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पूर्व सैनिकों के लिए, पेंशनर्स के लिए और फैमिली पेंशनर्स के लिए। आज के दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, जहां पे PCDA ने अपना ज़बरदस्त सर्कुलर निकाला है और PCDA ने जो है पेंशन पेमेंट के लिए एनओसी के ऊपर जो बैंक से जो है परेशानी आ रही है, एनओसी के लिए जो बैंक से जो दिक्कत आ रही है, उसके लिए दोस्तों अभी अपडेट निकाला है, उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों हम बात करेंगे जो मार्च की पेंशन है वो जो है दोस्तों 30 तारीख को जो है 50% डीए के साथ किस तरीके से आपके खाते में क्रेडिट होगी, उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों ECHS ने जो आपकी मेडिसिन का जो रीइंबर्समेंट है उसको लेकर दोस्तों एक नया ऑर्डर पार जारी किया गया है और ECHS की जो मेडिसिन पेमेंट है और मेडिसिन का जो आपको क्लेम करना है वो आप किस तरीके से कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों <clears throat> मार्च का महीना बहुत अच्छा महीना था एक तरीके से, क्योंकि इसमें जो है ना सिर्फ आपकी मार्च में जो है आपकी 50% डीए बढ़ा है, साथ ही साथ दोस्तों आपको जो है एंट्री लेवल पे का जो एरियर है उसका भी भुगतान हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले PCDA का जो सर्कुलर है, और उस सर्कुलर के हिसाब से दोस्तों अगर मेन पेंशनर्स के जो मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद से दोस्तों जो जॉइंट पेंशनर्स हैं, जो उनकी जो है वाइफ हैं, उनको दोस्तों जो है आ, उनकी पेंशन, फैमिली पेंशन लगाने के लिए जो बैंक जो है अलग से जो है एनओसी की डिमांड कर रहा है, उसको लेकर दोस्तों PCDA का सर्कुलर आया है। और जहां पे जो फैमिली पेंशन लगाना है या उस उस अकाउंट से जो नॉमिनी ने जो पैसे विड्रॉल करने हैं, उसमें PCDA ने इंस्ट्रक्शंस दिया है। आप देख सकते हैं जो ये नया सर्कुलर आया हुआ है, इसमें क्लियर कट कहा है कि जो अभी तक की जो राशि है उससे पहले उस पर जो है नॉमिनी का पूरा अधिकार है, और जो भी नॉमिनीज़ हैं उनको जो है उसका जो पैसे उसको निकालने के लिए उसको बैंकों के चक्कर नहीं लगाने, और PCDA ने क्लियर कट जो है बैंक को इसका इंस्ट्रक्शंस दिया है कि उनको जो है वो जो पैसे हैं वो इजीली वो विड्रॉ कर सकें, क्योंकि वो उनके जो है अपने पैसे हैं। बात करते हैं दोस्तों दूसरे अपडेट की बात, और वो है दोस्तों जो स्पर्श में अभी भी जो है मार्च की जो है पेंशन उस पर सिर्फ मैसेज आया हुआ है। मार्च की जो और जनवरी फरवरी मार्च का जो एरियर है उस पर अभी भी क्लैरिटी नहीं है कि जनवरी फरवरी मार्च का जो है एरियर जो है वो कब आएगा। और वहीं पे दोस्तों एक दूसरे पेंशनर्स भी हैं जो कि बैंक से पेंशन्स ले रहे हैं, उनके लिए सब कुछ क्लियर है। तो आज की डेट में भी दोस्तों जो है स्पर्श में माइग्रेशन होने के बाद से भी जो है अभी पेंशनर्स क्लियर नहीं है कि क्या होने जा रहा है। सिर्फ उनके पास एक मैसेज आया हुआ है जिसमें ये कहा गया है कि आपकी जो है पेंशन एक अप्रैल को आएगी और वो आएगी आपकी छियालीस परसेंट डी ए के साथ। तो बाकी तीन महीने का क्या होगा? और अभी जो है अगर हम बात करें बैंक पेंशनर्स की, तो बैंक पेंशनर्स ऑलरेडी दोस्तों दो महीने का अपना जो है एरियर उनको जो है मिल चुका है। और जो उनकी पेंशन है, जैसे कि नॉर्मल बैंक में होता है कि वो कुछ दिन पहले जो है आपके खाते में आने शुरू हो जाती है, तो जो बैंक को द्वारा पेंशन है वो आपका जो है तीस मार्च को आपके खाते में क्रेडिट हो जाएगी और वो होगी पचास परसेंट डी के साथ। तो इनका पूरा का पूरा मामला क्लियर है। लेकिन स्पर्श में माइग्रेशन होने के बाद से अभी बहुत सारे चैनल्स में, बहुत सारे जो है न्यूज़ चैनल में भी आप सुनेंगे कि एक अप्रैल को आपको तीन महीने का एरियर मिलेगा, आपकी छियालीस परसेंट जो है डीए मिलेगा, लेकिन तीन महीने के। लेकिन दोस्तों अभी भी कोई स्पर्श की तरफ से ये मैसेज नहीं आया है कि ये आपका जो है, सिर्फ आपके पास स्पर्श की तरफ से एक मैसेज आया कि आपका जो है पेंशन जो है इस महीने कितने कब होगा। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है कि जहाँ पे आपको जो है पेंशनर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि उनकी पेमेंट कब होने जा रही है और जो बैंक को मिल रहा है उसी तरीके से जो है स्पर्श में भी क्लैरिफिकेशन होना चाहिए। तो दोस्तों उसके लिए जो है अभी भी पेंशनर्स को वेट करना पड़ेगा एक अप्रैल का। एक अप्रैल आपका जो है एक सरप्राइज डे होता है कि उस दिन आपको क्या मिलने वाला है। तो अभी तक उसके लिए जो है exact up to date information नहीं है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, और हमने बात किया था दोस्तों एंट्री लेवल पे का। और दोस्तों जो एंट्री लेवल पे का एरियर है, जहाँ जहाँ पे पेंशनर ने सीपी ग्राम की तरफ से जो है सीपी ग्राम में अपना अप्लाई किया था, उन सबको दोस्तों एंट्री लेवल पे का एरियर जो है, जिन जिन के जो है रिकॉर्ड ठीक था, जो जो एलिजिबल थे, उनको दोस्तों मार्च की जो पेंशन से पहले ही जो है एंट्री लेवल पे का एरियर का भी भुगतान हुआ है। दोस्तों जैसा कि हमने बात की, मार्च का जो महीना है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे अलग अलग भुगतान भी हुए हैं, जिसमें कि आपको जो है ना सिर्फ एंट्री लेवल पे का, साथ साथ दोस्तों आपको जो है के एस बी की तरफ से जो है जो चौबीस हज़ार रुपये मिलते हैं चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस का, वो भी मिला आपको। दोस्तों फिर के एस बी की तरफ से जो है जो आपका सी ए का जो पैसा है बारह हज़ार रुपये और चौबीस हज़ार रुपये, उसका भी जो है दोस्तों मार्च के महीने में भुगतान हुआ है। और कई पेंशनर्स को जो है इसके मैसेज आए हुए हैं कि मार्च में जो है आपका जिन लोगों का बारह हज़ार एक बच्चे का है और जिन लोगों का जो है दो बच्चे उनको जो है चौबीस हज़ार का भुगतान हुआ है। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अगर आपके पास इस तरह के मैसेज आ रहे हैं तो आपको ज़रूर चेक करना है कि ये किस बकेट में आ रहे हैं, क्योंकि कई लोगों का एंट्री लेवल पे का एरियर प्लस जो आपका केएसबी की तरफ से चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस है वो भी आ रहा है। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं ईसीएचएस की तरफ से जो नया ऑर्डर आया हुआ है। तो ईसीएचएस ने क्लियर कट कहा है दोस्तों कि जो मेडिकल का जो आपका मेडिसिन खरीदते हैं वो एक महीने में मैक्सिमम दोस्तों आप जो है पच्चीस हज़ार की सीलिंग होगी और तीन मैक्सिमम आप जो बिल है वो आपको जो है अप्रूव कराया जाएगा। तो आपको ये देखना है कि जो आप मेडिसिन खरीदते हैं दोस्तों मैक्सिमम जो है आप बिल ना करें तीन से हज़ार, क्योंकि सबको मेडिसिन मिलना है, इसकी वजह से दोस्तों सबको प्रॉपर मिले, इसकी वजह से दोस्तों ये नया ऑर्डर निकाला गया है। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, पेंशनर्स के लिए और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए ईसीएचएस को लेकर। दोस्तों आपका जो इस महीने का जो पेंशन पेमेंट है और वो स्पर्श को किस तरह से मिलना है और बैंक पेंशनर्स को किस तरह से मिलना है उसको लेकर, और साथ ही साथ दोस्तों जो PCDA का जो सर्कुलर जारी किया गया है जिसमें कि जो फैमिली पेंशनर्स को जो पेमेंट मिलनी है उसके लिए जो है एनओसी को लेकर जो है एक इम्पॉर्टेंट अपडेट आया है, उस पर जो उस, उस वाले जो है लेटर को आप ज़रूर चेक करें, क्योंकि बहुत फैमिली पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को इशू होता है, उसी को लेकर दोस्तों ये लेटर जारी किया गया है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.